उठके पानी पिया करो जिनको जोडों में दर्द है जिनको मोटा पा है कफ है उनको ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए अब देखो पानी के बारे में मैं बात करूँ तो बहुत बड़ा विजियान है सुबह गरम पानी पेने से मोटा पा कम होता है और दिन भर गरम पानी पियो तो एक मैने में दो से तीन किलो वीट कम हो जाता है और गरम पानी में गोमुत्र डाल के पियो तो पांच किलो तक वीट कम हो जाता है एक मैने में गोमुत्र का अर्क है लिलिया करो अपना देशी ग किडने के लिए, स्किन रोगों के लिए, जिनको बोड़ी में टॉक्सिंस, अक्सिदेंस बहुत जादा बढ़ जाते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा होता है, मोटा पा और कब्ज के लिए तो दवाई है, गोमुत्र, तेज गरम पाने में गोमुत्र पीलो, पहले थोड़ा से आने की बाद पी लिया करो, तो हाँ, सुबह गरम पाने में आमला अलवेरा का जूस भी पी सकते हैं, उसे बाल अच्छे रहते हैं, आँखें अच्छे रहते हैं, स्कीन अच्छे रहते हैं, हड़ी अच्छे रहते हैं, और पूरी बाड़ी में एनरजी रहती हैं, किसी आमाश है उनकी मने उनका स्टेमेक उनका लिवर उनकी इंटरस्टाइन ये सब बहुत अच्छी रहती है उनकी तो खेर सुबह उठके पानी के साथ क्या-क्या पी सकते हैं वो आमला एलवेरा गोमतरादी मैंने बता दिया है वैसे कुछ लोग नीमबू और शहद गरम पानी म पेने से उसे भी मोटापा कम होता है अब जिनको जोडों में दर्द है और आस्थमा है उनको ठंडा पानी ने पीना चाहिए हाँ जिनको ऐसी डीटी है उनको नॉर्मल पानी पेना चाहिए घड़े का पानी अथ्वा टांबी के लोटे का पानी पेने से भी कॉंस्टिपेस दो चास जूस किसी भी रूप में कितना तीन से चार लिटर लिक्विड सर्दियों में कम से कम तीन लिटर गर्मियों में कम से कम चार लिटर लिक्विड जाना चाहिए अपनी बोड़ी में घै सुबह उठकर के पानी खड़े हो करके नहीं पीना चाहिए बैठके पीना चाहिए जिनको ऐसे उकड़ू बैठकर के पीने में अस्विधा होती है जैसे कुछ कुछ तो ऐसे बैठ जाएंगे ऐसे ऐसे बैठके पी लेंगे अब जिनका सरीर भारी भरका में हो तो लुड़ा की जाएंगे तो वो कुर्सी पर बैठके पी लें जिनका सरीर भारी भरका में ऐसे बैठने में अस्विधा होती है तो वो चेयर पर बैठके पानी पी लें खड़े हो करके लंबे समय तक पानी पीने से arthritis की बीमारी हो जाती है क्या हो जाता है बोलो arthritis और गैस्टिक की बीमारी हो जाती है जो लंबी समय तक खड़े हो करके पानी पी रहे हैं अब आप देख लेना आपको या तो gastric की problem मिलेगी arthritis की problem मिलेगी गोटनों में दर्द कमर में दर्द जोडों में दर्द इसलिए सुबह उठकर के बैठके ही पानी पीना चाहिए अब पानी के बारे में पूरी बात बता देते हैं खाने के एक घंटे बाद पानी पीना चाहिए भोजनानते विशम सम्षुम्वारी खाने के एक घंटे बाद पाने खाने के तुरंत बादई दी बहुत रूखी-बूखी रोटी खाई तो 1-2 घुट चाटनी आदी के साथ रोटी खाई है तो खाना तोसो चबा-चबा के खाना जीए खाने को सोलीड को इतना चबाओ कि चबाते चबाते लिक्विड हो जाए यह है खाने की परहमपरा